दोस्तों कई दिनों से मेरे पास में आप में से काफ़ी सारे भाइयों के लगातार कमेंट आ रहे थे कि सर pan card बनाते वक्त जो कस्टमर के photo और signature अपलोड किए जाते हैं उनको हमें resize कैसे करना है, कैसे हमें photo और signature के डायमेंशन को सेट करना है, इस पर कोई वीडियो बनाइए। आप सभी को पता होगा कि जब भी आप किसी भी कस्टमर का pan card बनाते हैं या फिर आप खुद का pan card बनाते हैं तो वहाँ पे जो photo और signature अपलोड किए जाते हैं उनको आपको प्रॉपर resize करना होता है, उनकी डायमेंशन को आपको सेट करना होता है, तभी आप photo और signature को अपलोड कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट photo और signature को अपलोड कर दोगे तो आपकी जो पैन एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। फिर चाहे आप pan card U T I से बनाओ या फिर एन एस डी एल से बनाओ, आपको अपने photo और signature को resize करना ही होता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप आसानी से चुटकी बजाते ही अपने photo और signature को resize कर सकते हैं और उनकी डायमेंशन को सेट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहले हम बात कर लेते हैं U T I pan card के बारे में। अगर आप यू टी आई के थ्रू pan card बनाते हैं तो U T I pan card के लिए जो photo और signature अपलोड किए जाते हैं इसमें आपके photo की जो डायमेंशन है यानी कि लंबाई और चौड़ाई है वो दो सौ तेरह इंटू दो सौ तेरह पिक्सल्स होनी चाहिए। यानी कि आपके photo की जो लंबाई है वो दो सौ तेरह पिक्सल होनी चाहिए और आपके photo की जो चौड़ाई है वो भी दो सौ तेरह पिक्सल ही होनी चाहिए। और आपका जो photo है वो तीन सौ डी पी आई से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए और आपके photo की जो मैक्सिमम साइज है वो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बात कर लेते हैं signature की, तो आपके signature की जो डायमेंशन है यानी कि जो लंबाई और चौड़ाई है वो चार सौ पचास इंटू एक सौ पचास पिक्सल्स होनी चाहिए और आपके जो signature है वो तीन सौ डी पी आई से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए और आपके signature की जो मैक्सिमम साइज है वो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों photo और signature को resize करने के लिए आपको अपनी photoshop में आ जाना है। अगर आप भी मेरी तरह photoshop दो हज़ार बीस यूज़ करते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर अभी भी आप photoshop सेवन पॉइंट ज़ीरो use करते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जो तरीका अभी मैं आपको बताने वाला हूं वही सेम तरीका आपको photoshop सेवन पॉइंट ज़ीरो में फॉलो करना है। तो photo और signature को resize करने के लिए यहाँ पे आपको क्रिएट न्यू का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है या फिर डायरेक्ट आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस एन बटन को एक साथ प्रेस करना है। अब जैसे आप प्रेस करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको photo को resize करके दिखाता हूं। तो photo की जो डायमेंशन मांगी गई है वो दो सौ तेरह इंटू दो सौ तेरह पिक्सल मांगी गई है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेंटीमीटर का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पिक्सल्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद हमसे जो विड्थ और हाइट मांगी गई है वो दो सौ तेरह मांगी गई है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एंटर कर देना है दो सौ तेरह। उसके बाद हाइट में भी आपको एंटर कर देना है दो सौ तेरह। उसके बाद नीचे आपको रेजोल्यूशन का एक ऑप्शन मिलेगा, अब दोस्तों रेजुलेशन को ही डी पी आई कहा जाता है और हमसे जो डी पी आई मांगी गई है वो तीन सौ मांगी गई है। तो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है तीन सौ यानी कि तीन सौ। उसके बाद नीचे आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने photo के लिए फ्रेम आ जाएगा। तो photo को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी photo को फोटोशॉप में इंपोर्ट करना होगा। तो इंपोर्ट करने के लिए यहाँ पे आपको फाइल पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों जिस भी लोकेशन पर आपने अपने photo को सेव किया है उस लोकेशन से आपको अपने photo को इंपोर्ट कर लेना है। अब दोस्तों photo को इंपोर्ट करने के बाद आपको अपने इस photo को माउस से कुछ इस तरीके से ड्रैग करते हुए और जो फ्रेम आपने बनाया था उस फ्रेम पे आपको ड्रॉप कर देना है। अब दोस्तों इस photo को आपको इस फ्रेम के अंदर सेट करना होगा। तो सेट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में प्रेस करना है कंट्रोल प्लस टी। अब जैसे आप कंट्रोल प्लस टी प्रेस करोगे तो आपका जो photo है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। अब दोस्तों कॉर्नर से पकड़ के आप आपको अपने photo को कुछ इस तरीके से सेट करना है। लेकिन दोस्तों सेट करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है। यहाँ पे आपको एक छोटा सा आइकन दिखाई दे रहा होगा, ये आइकन आपका सेलेक्ट होना ज़रूरी है। अगर ये आइकन आपका सेलेक्ट नहीं रहेगा तो आपका जो photo है वो कुछ इस तरीके से आपके photo की जो साइज है वो ख़राब हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इस आइकन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपने इस photo को कुछ इस तरीके से ड्रैग करते हुए इस फ्रेम के अंदर सेट कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा जो photo है वो सेट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आपको राइट का एक टिक मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपको अपनी इस photo को सेव करना है। तो सेव करने के लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव टाइप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको जे पी जी को सिलेक्ट करना है। अब जिस भी लोकेशन पर आप अपने photo को सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन को यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपने फाइल का कोई भी एक नाम दे देना है। उसके बाद सिंपली आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सेव पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे हमारे photo की जो साइज है वो साठ के बी है, लेकिन जैसे कि आपको पता है कि हमारे photo की जो मैक्सिमम साइज है pan card के लिए वो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक आइकन दिखाई दे रहा होगा, इस आइकन को आपको कुछ इस तरीके से ड्रैग करना है। जितना आप इसको लेफ्ट साइड में ड्रैग करेंगे आपके photo की जो साइज है वो ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे photo की जो साइज है वो उनतालीस के बी हो चुकी है, यानी कि हमारा जो photo है वो परफेक्ट साइज में resize हो चुका है। अब सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो आपका जो photo है वो सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वही photo है जो अभी मैंने resize किया है और यहाँ पे आप इसकी साइज को चेक कर सकते हैं, ये इकतीस के बी का है। और अब मैं आपको इसकी डायमेंशन को भी चेक करा देता हूँ।
तो डायमेंशन को चेक करने के लिए सिंपली आपको photo पर राइट क्लिक करना है। उसके बाद नीचे आपको प्रॉपर्टी पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिटेल्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे photo की जो डायमेंशन है वो दो सौ तेरह इंटू दो सौ तेरह पिक्सल है और हमारे photo की जो डी पी आई है वो तीन सौ डी पी आई है और हमारे photo की जो मैक्सिमम साइज है वो बत्तीस के बी है। यानी कि हमारा ये जो photo है ये परफेक्ट है pan card के लिए अपलोड करने के लिए। अब हम बात कर लेते हैं कि signature को आपको कैसे resize करना है। तो हमारे signature की जो डायमेंशन है वो चार सौ पचास इंटू एक सौ पचास पिक्सल होनी चाहिए, यानी कि चार सौ पचास पिक्सल विड्थ होनी चाहिए और एक सौ पचास पिक्सल हाइट होनी चाहिए। तो signature को resize करने के लिए आपको फोटोशॉप में आ जाना है। फोटोशॉप में आने के बाद यहाँ पे आपको सेंटीमीटर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको पिक्सल्स को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमसे जो विड्थ मांगी गई है वो चार सौ पचास मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको चार सौ पचास को एंटर कर देना है। उसके बाद जो हाइट हमसे मांगी गई है वो एक सौ पचास मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको एक सौ पचास को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रेजुलेशन का ऑप्शन मिलता है, यानी कि डी पी आई का ऑप्शन मिलता है। तो डी पी आई हमसे जो मांगी गई है वो तीन सौ डी पी आई मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको तीन सौ को एंटर कर देना है। उसके बाद सिंपली आपको नीचे क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने signature का फ्रेम आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपने signature को सेट करना होगा। तो signature को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने signature को इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट करने के लिए फिर से आपको वही फाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ओपन पर क्लिक करना है। उसके बाद जिस भी लोकेशन पर आपके signature सेव है उनको वहां से आपको इंपोर्ट कर लेना है। अब signature को इंपोर्ट करने के बाद सिंपली आपको अपने signature को कुछ इस तरीके से ड्रैग करना है और आपको इस फ्रेम पे लाके ड्रॉप कर देना है। अब दोस्तों आपको अपने signature को सेट करना होगा। तो सेट करने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में फिर से कंट्रोल प्लस टी बटन को प्रेस करना है। उसके बाद कुछ इस तरीके से इसको आपको छोटा करके और आपको अपने जो signature है उसको आपको कुछ इस तरीके से इस फ्रेम के अंदर सेट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो signature है वो यहाँ पे सेट हो चुके हैं। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे राइट का टिक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों इस signature को आपको सेव कर लेना है। तो सेव करने के लिए आपको फाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको जे पी जी को सेलेक्ट करना है। अब जिस भी फाइल फाइल फोल्डर में आप अपने signature को सेव करना चाहते हैं उस फाइल फोल्डर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपने signature को कोई भी एक नाम दे देना है। उसके बाद सिंपली आपको सेव पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सेव पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे signature की जो मैक्सिमम साइज है वो छियालीस के बी है, यानी कि ये pan card के लिए परफेक्ट साइज है। लेकिन अगर आपको अपने signature की साइज को कम करना है तो यहाँ पे आपको एक ड्रैग पॉइंट दिया गया है, जितना आप इसको लेफ्ट साइड की तरफ ड्रैग करोगे तो आपका जो photo की जो साइज है या फिर signature की जो साइज है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे कम हो जाएगी। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके पर क्लिक करके अपने signature को सेव कर लेना है। तो यहाँ पे हमारे जो signature है वो सेव हो चुके हैं। अब मैं आपको इन signature के डायमेंशन को चेक करा देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी पर क्लिक करना है, उसके बाद आपको डिटेल्स पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे signature की जो डायमेंशन है वो चार सौ पचास इंटू एक सौ पचास पिक्सल हो चुकी है और हमारे signature की जो डी पी आई है वो तीन सौ हो चुकी है और यही pan card के लिए परफेक्ट साइज है। तो इस तरीके से अगर आप U T I pan card बनाते हैं यानी कि यू टी आई के थ्रू pan card बनाते हैं तो इस तरीके से आप अपने photo और signature की जो साइज है उसको resize कर सकते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं N S D L pan card के बारे में। अगर आप एन एस डी एल के थ्रू pan card बनाते हैं तो N S D L pan card में जो photo और signature अपलोड किए जाते हैं इसमें आपका जो photo है वो दो सौ डी पी आई से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए और आपके photo की जो डायमेंशन है वो three point five into two point five centimetre होनी चाहिए, यानी कि three point five centimetre height होनी चाहिए और two point five centimetre width होनी चाहिए और आपके photo की जो मैक्सिमम साइज है वो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो photo को resize करने के लिए आपको photoshop में आना है, उसके बाद यहाँ पे आपको पिक्सल्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको सेंटीमीटर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो विड्थ हमसे मांगी गई है वो टू पॉइंट फाइव मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको टू पॉइंट फाइव को एंटर कर देना है। उसके बाद हाइट जो हमसे मांगी गई है वो थ्री पॉइंट फाइव मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको थ्री पॉइंट फाइव को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे जो रेजुलेशन है यानी कि जो डी पी आई है वो हमसे दो सौ मांगी गई है, तो यहाँ पे आपको टू हंड्रेड यानी कि दो सौ को एंटर कर देना है। उसके बाद नीचे आपको क्रिएट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप क्रिएट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने photo का फ्रेम आ जाएगा। अब इसमें आपको अपने photo को सेट करना होगा और जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं कि photo को सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने photo को इंपोर्ट करना होगा। तो यहाँ पे मैं ऑलरेडी अपने photo को इंपोर्ट कर चुका हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको अपने photo को इस तरीके से ड्रैग करना है और आपको अपने इस फ्रेम में ड्रॉप कर देना है। अब ड्रॉप करने के बाद आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस टी बटन को एक साथ प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ से कॉर्नर से पकड़ के कुछ इस तरीके से आपको अपने photo को इस फ्रेम के अंदर सेट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो photo है वो सेट हो चुका है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे राइट का टिक मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको इस photo को सेव करना है, तो सेव करने के लिए फिर से आपको फाइल पर क्लिक करना है, यहाँ पे आपको सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको जे पी जी को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी एक नाम दे देना है। उसके बाद सिंपली आपको सेव पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सेव पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो photo है वो चौहत्तर के बी का है, लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया है कि हमारे photo की जो मैक्सिमम साइज है pan card के लिए वो पचास के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
तो आपको क्या करना है, आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो ड्रैग पॉइंट है इसको आपको लेफ्ट साइड में ड्रैग करना है। अब जैसे आप ड्रैग करोगे तो आपके photo की जो साइज है वो ऑटोमेटिक कम हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे photo की जो साइज है वो उनतालीस के बी हो चुकी है, यानी कि ये परफेक्ट photo बन चुका है। उसके बाद सिंपली आपको ओके पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप ओके पर क्लिक करोगे तो आपका जो photo है वो सेव हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो photo है वो परफेक्ट साइज में resize हो चुका है। इसी तरीके से आपको अपने जो signature है उनको भी resize कर लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने pan card के photo और signature को resize कर सकते हैं, उनकी डायमेंशन को सेट कर सकते हैं। फिर चाहे pan card U T I से बनाइए, एन एस डी एल से बनाइए, जो तरीका मैंने आपको बताया है उसी तरीके से आपको अपने pan card के photo और signature की डायमेंशन को सेट करना है, उनको आपको resize करना है। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। और अगर आपका कोई कमेंट है या फिर कोई सवाल है जिस पे आप वीडियो बनवाना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा आप कमेंट करिए, मैं अगली वीडियो उसी टॉपिक पर बनाऊंगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई बिना कहे चीज़ को कर दिया करो, मुझे बार बार वीडियो में बोलना पड़ता है। इस एंड की पाँच से दस सेकंड ये फालतू में वेस्ट जाती है आपकी, तो ये खुद से आप कर दिया करो।